नमस्कार दोस्तों, दिवाली से एक दिन पहले छोटी दीपावली मनाई जाती है। इस दिन घर के आगे दीपक जलाया जाता है। छोटी दीपावली को नरक चतुर्दशी के नाम से भी जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि जो भी व्यक्ति मृत्यु के देवता यमराज और माता लक्ष्मी को प्रसन्न करते हैं तो उनके मरने के बाद नरक नहीं मिलता है। अनजाने में किए गए पापों से भी मुक्ति मिल जाती है। जानिए नरक चतुर्दशी का महत्व। छोटी दीपावली को यम का पूजा करने के बाद घर के आगे तेल का दीपक जलाते हैं। ऐसी मान्यता है कि ऐसा करने से अकाल मृत्यु कभी नहीं आती है। इस दिन सुबह सूर्य उदय से पहले शरीर में सरसों का तेल लगाकर स्नान करने का विशेष महत्व है। स्नान करने के बाद विष्णु मंदिर या कृष्ण मंदिर जाकर दर्शन करने चाहिए। ऐसा करने से पाप से मुक्ति मिलती है और सौंदर्य बढ़ता है। छोटी दीपावली को यम चतुर्दशी या सौंदर्य चतुर्दशी या रूप चतुर्दश भी कहते हैं। ऐसा माना जाता है कि श्राद्ध महीने में आए पितृ लोग इस दिन ही चंद्रलोक में जाते हैं। इस दिन अमावस्या होने के कारण चांद निकलता नहीं है, जिससे पितृ भटक सकते हैं। इसलिए उनकी सुविधा के लिए नरक चतुर्दशी को एक बड़ा सा दीपक जलाया जाता है। यमराज और पितृ देवता अमावस्या तिथि के स्वामी माने जाते हैं। छोटी दीपावली की कथा। नरक चतुर्दशी बताने के लिए कई कथाएं सुनाई जाती है। मैं श्री कृष्ण जी की कथा सुनाती हूँ। श्रीमद् भगवत कथा के अनुसार नरकासुर नामक एक असुर ने देवताओं और मानव को परेशान कर रखा था। असुर ने संतों के साथ सोलह हजार स्त्रियों को बंदी बनाकर रखा था। उसके बढ़ते अत्याचार को देखते हुए देवताओं और ऋषियों ने श्री कृष्ण की शरण ली और कहा, इस नरकासुर का अंत करे प्रभु और पृथ्वी के पाप से भार को कम करे। भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें आश्वासन दिया, लेकिन नरकासुर को एक स्त्री के हाथों मरने का श्राप था। इसीलिए भगवान श्री कृष्ण ने अपनी पत्नी सत्यभामा को सारथी बनाया और उनकी सहायता से नरकासुर का अंत किया। जिस दिन नरकासुर का वध हुआ उस दिन कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष चतुर्दशी थी।
श्री कृष्ण ने नरकासुर को वध करने के बाद सभी कन्याओं को मुक्ति कराई, मुक्त कराया उसके बंधन से। कन्याएँ मुक्त होने के बाद श्री कृष्ण से गुहार लगाने लगी कि आप मुझे इस बदनामी से बचाइए प्रभु। हम स्त्रियों को समाज कभी भी सम्मान नहीं देगा, आप हम लोगों को सम्मान दिलाइए। उन लोगों की बातें सुनकर श्री कृष्ण ने सत्यभामा की सहयोग से सोलह हजार कन्याओं से विवाह कर लिया। सोलह हजार कन्याओं की मुक्ति और नरकासुर की मृत्यु के उपलक्ष्य में घर घर दीपदान की परंपरा शुरू हुई है।